आज की इस वीडियो में है गाइस मैं आपको बताने वाला हूँ आप ऑफलाइन ब्रांच पर जाकर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का ATM card kaise apply karenge.
Offline SBI का ATM card apply करने के लिए आपको सबसे पहले आप अपना ब्रांच पर जाकर ये वाला एक फॉर्म ले लेंगे। इसी फॉर्म के ऊपर आपको लिखा आएगा SBI कार्ड्स और आपको यहाँ पर लिखा आएगा State Bank of India apply form for ATM cards, ठीक है। और इसी फॉर्म को पूरी तरह से फिल करने के बाद कैसे सबमिट करना है ब्रांच पर जाकर पूरा सब कुछ दिखाऊंगा इस वीडियो के अंदर। तो गाइस वीडियो का लास्ट तक बने रहिए। अगर आप पूरा वीडियो को नहीं देखेंगे तो आप पूरी तरह से नहीं समझेंगे कैसे फिल करना है फॉर्म को और कैसे सबमिट करना है, कौन सा कौन सा डॉक्यूमेंट्स चाहिए इसी फॉर्म के अंदर। तो आप कुछ भी नहीं समझेंगे तो आप बाद में परेशानी में पड़ जाएंगे। तो वीडियो को पूरा देखिए। फॉर्म के ऊपर सबसे पहले आपको अपना पूरा नाम अपना सरनेम के साथ यहाँ पर लिख देना है। लिखने के बाद आपने क्या लड़की है या लड़का है आपको यहाँ पर टिक मार्क देना है। अगर आपने लड़का है तो आपको यहाँ पर मेल पर टिक देना है, अगर आपने लड़की है तो आपको फीमेल पर ऐसे टिक देना है। तो हम लड़का यहाँ पर फीमेल पर टिक दिया है। उसके बाद आपको पूरा कंप्लीट एड्रेस यहाँ पर आपको लिखना होगा। पहले आपको अपना गांव का नाम लिखना है, उसके बाद आपको यहाँ पर अपना शहर का नाम लिखना है, उसके बाद आपको अपना डिस्ट्रिक्ट का नाम लिखना है, उसके बाद आपको इधर आपको नीचे आपको स्टेट का नाम लिखना है। ऐसा सब कुछ लिखने के बाद इधर फिर से आपको अपना शहर का नाम आपको लिखना होगा, सिटी का नाम लिखना होगा। उसके बाद गाइस आपको यहाँ पर अपना राज्य मतलब अपना स्टेट का नाम यहाँ पर आप लिखना है। ऐसा सब कुछ लिखने के बाद थोड़ा सा इधर आएंगे, उसके बाद आपको अपना एरिया का पिन नंबर आपको लिख देना। मतलब ये वाला पिन नंबर अगर आपको पता नहीं है तो आपको आधार कार्ड के अंदर ये वाला पिन नंबर आपको मिल जाएगा, या तो आप अपना गांव की पोस्ट ऑफिस में जाकर भी आप अपना पिन नंबर को पता कर पाएंगे। और उसके बाद आपको यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर लिख देना है बहुत ही अच्छी तरह से। मोबाइल नंबर को लिखने के बाद आपको यहाँ पर और अपना बैंक अकाउंट नंबर बहुत ही अच्छी तरह से लिख देना है, एक भी गलती नहीं करना है। ऐसा सब कुछ लिखने के बाद आपको यहाँ पर अपना एक साइन दे देना है, अपना सिग्नेचर जो होता है आप यहाँ पर अपना सिग्नेचर दे देंगे। ये मेरा सिग्नेचर है, मैंने यहाँ पर दे दिया है। और उसके बाद गाइस आपको ये वाला जो नीचे वाला मैंने यहाँ पर लिखा है ये सब कुछ आपको नहीं लिखना है। यहाँ पर आपको कुछ भी आप इधर इधर और इधर नहीं लिखेंगे है, ठीक है। इसको ये जो चीज़ें है आपको बैंक के अंदर जो कर्मचारी होता है, जो बैंक के अंदर काम करते वो लोग यहाँ पर लिखेंगे, क्योंकि यहाँ पर साफ साफ ऊपर लिखा है फ्रॉम ऑफिशियली यूज ओनली, मतलब जो बैंक स्टाफ है वो यहाँ पर ब्रांच का नंबर और बैंक स्टाफ का सिग्नेचर और ब्रांच कोड वगैरह ये सब सब कुछ बैंक के अंदर जो नौकरी करता है, काम करता है, वो लिखेंगे, ठीक है। आपको सिर्फ ऊपर से यहाँ यहाँ से लेकर और यहाँ तक अपना सिग्नेचर तक आपको कर देना है। और ये सब कुछ करने के बाद आपको जाना होगा आपका बैंक ब्रांच पर। बैंक ब्रांच पर जाने के बाद आपको सिर्फ इसी पेपर को जमा कर देना है। कोई भी डॉक्यूमेंट्स साथ में देने का ज़रूरत नहीं है। आधार कार्ड भी नहीं देना है, पैन कार्ड भी नहीं देना है, कोई भी डॉक्यूमेंट्स आपको नहीं देना, सिर्फ आपको जमा कर देना है। जमा कर देने के बाद 15 से 20 दिन के अंदर बाई पोस्ट आपकी घर पर अपना एटीएम कार्ड आ जाएगा।